हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज हम सब Circulatory System की स्टडी करेंगे। Circulatory System जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Zoology में, और इस टॉपिक में हम लोग स्पेशली आज स्टडी करेंगे Mechanism of Human Heart की। तो ह्यूमन हार्ट यानी कि हम सबका जो दिल होता है उसकी मैकेनिज़्म, वो कैसे काम करता है, फंक्शन कैसे करता है, उसके पूरे प्रोसेस की स्टडी आज हम लोग करेंगे। स्टूडेंट्स ये जो वीडियो है ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और मैं कहूँगा आप सारे, अ, सभी लोग इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा ताकि आप इस पूरे प्रोसेस को समझ सकें। मैं बिल्कुल आसान तरीके से आपको बताने की कोशिश करूँगा कि कैसे ह्यूमन हार्ट वर्क करता है, फंक्शन करता है, उसकी मैकेनिज़्म क्या होती है। ओके स्टूडेंट्स, तो बिल्कुल अब आप लोग थोड़े वक्त के लिए एकदम से, अ, वीडियो पे फोकस हो जाइए और जो लिखा हुआ है यहाँ पर, अ, मैं उसको भी पढ़ूँगा और पूरा मैं समझाऊँगा आप सब लोग को। विद डायग्राम मैं आपको इस वीडियो में पूरा बताऊँगा कि कैसे ह्यूमन हार्ट मैकेनिज्म करता है, ह्यूमन हार्ट का फंक्शन कैसे होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो सबसे पहली बात स्टूडेंट्स आप सबको पता होगा कि हम सब के अंदर Circulatory System होता है। हर एनिमल में Circulatory System होता है। जितने भी डेवलप एनिमल होते हैं उन सारे एनिमल्स में Circulatory System पाया जाता है, ठीक है। और ये जो Circulatory System होता है इसमें बेसिकली जो, अ, ऑर्गन्स आते हैं बॉडी के वो कौन-कौन से होते हैं? तो जो Circulatory System में जो ऑर्गन्स आते हैं उसमें सबसे पहला ऑर्गन जो आता है वो है हार्ट हमारा, ठीक है। तो हार्ट सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे Circulatory System का। उसके अलावा फिर ब्लड, तो ब्लड भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है Circulatory System का, जिसके लिए हम लोग अलग वीडियो बना के इसकी स्टडी करेंगे। ब्लड के अलावा स्टूडेंट्स जो ब्लड वेसल्स होती हैं जिनके थ्रू ब्लड सर्कुलेट होता है, ब्लड वेसल्स, आर्टरीज और वेंस जो होती हैं उनके बारे में भी हम लोग स्टडी करेंगे अलग वीडियो में। और लास्ट में हमारा एक, एक और, अ, जो इसमें, अ, सेक्शन बचता है वो है lymph, L Y M P H, lymph, ठीक है ना। तो लिम्फ के बारे में यानी टिश्यू फ्लूइड के बारे में भी हम सब लोग एक अलग वीडियो में स्टडी करेंगे। Students heart, blood, blood vessels और लिम्फ, ये चारों स्ट्रक्चर कंबाइंडली मिलकर कहलाते हैं क्या? Circulatory System, ठीक है। तो Circulatory System में किसी भी एनिमल के Circulatory System में और स्पेशली हम ह्यूमंस के Circulatory System में हमारा हार्ट सबसे मेन चीज़ होती है। हार्ट जो है वो ब्लड को पंप करता है, हार्ट ब्लड को बॉडी में, बॉडी के हर एक ऑर्गन तक पहुंचाता है, बॉडी के हर एक ऑर्गन की हर एक सेल तक पहुंचाता है थ्रू द ब्लड वेसल्स, ठीक है ना। तो ब्लड, ब्लड वेसल्स और लिम्फ जो कि out of the blood vessels होती हैं, टिश्यूज फ्लूइड के फॉर्म में जानी जाती हैं। लिम्फ, ब्लड वेसल्स, ब्लड और हार्ट, ये सारी चीज़ों के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। फिलहाल हम लोग इस वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हार्ट के बारे में स्टडी करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले जब हम हार्ट की स्टडी करते हैं तो सबसे पहले आपको ये बात पता होनी चाहिए, यहाँ लिखा हुआ है the human heart, the human heart is a chief pumping station. Pumping station means students कि हमारा हार्ट क्या करता है, हमारा हार्ट कॉन्स्ट्रिक्ट होता है, फिर उसके बाद रिलैक्स होता है, यानी सिकुड़ता है और फैलता है। और ऐसा करने से होता क्या है कि हमारे हार्ट के अंदर उसके जो डिफरेंट डिफरेंट चैम्बर्स होते हैं, मैं आपको बताऊंगा अभी, उन हार्ट के अंदर मौजूद चैम्बर्स में जो ब्लड होता है वो ब्लड बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंच जाता है। उसको हार्ट क्या करता है, पंप करता है। तो हमारा हार्ट क्या करता है, ब्लड को पंप करता है। कहाँ पे पंप करता है, बॉडी के हर एक पार्ट तक, ठीक है ना, बॉडी के हर एक पार्ट तक पंप करता है थ्रू द ब्लड वेसल्स. तो ब्लड, ब्लड वेसल्स हार्ट से कनेक्ट रहती हैं और उन ब्लड वेसल्स के थ्रू हमारा हार्ट अपने अंदर मौजूद ब्लड को बॉडी के हर एक पार्ट तक क्या करता है, पास करता है, सर्कुलेट करता है, पंप करता है। स्टूडेंट्स, इसीलिए हम कहते हैं कि जो हार्ट हमारा है वो क्या है, पंपिंग स्टेशन है। ओके स्टूडेंट्स, अब उसके बाद हार्ट इसलिए ज़रूरी है क्योंकि बॉडी के अंदर जो हार्ट होता है वो बॉडी के हर एक ऑर्गन तक ब्लड को सप्लाई करेगा, जिससे बॉडी के हर एक ऑर्गन की हर एक सेल तक ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट्स सब चीज़ पहुंचेंगी। तो अगर ब्लड, अगर हमारा हार्ट पंप नहीं करेगा, अगर एनिमल्स में हार्ट एब्सेंट हो जाएगा, तो बॉडी की हर एक पार्ट तक, हर एक सेल तक ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स नहीं पहुंच पाएंगे। तो बेसिकली ब्लड को इसलिए पंप किया जा रहा है क्योंकि ब्लड के थ्रू बॉडी की हर एक सेल तक ऑक्सीजन गैस और न्यूट्रिएंट्स को, जो फूड होता है हमारा, जो न्यूट्रिएंट्स होता है, उसको पहुंचाना है। इसलिए क्या किया जा रहा है, इसलिए हार्ट जो है वो ब्लड को पंप कर रहा है बॉडी के हर एक पार्ट तक, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो बेसिकली Circulatory System का जो मेन मकसद है वो है ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स को बॉडी के हर एक पार्ट तक पहुंचाना और बॉडी के हर एक पार्ट में मौजूद जो, अ, वेस्ट मटेरियल है, यूरिया है या सी ओ टू है, उसको बॉडी से बाहर निकालने का काम, यानी कि बॉडी से बाहर निकालने का काम भी कहीं ना कहीं हार्ट के थ्रू ही, अ, जो है प्राइमरीली होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो Circulatory System में सबसे पहले हम लोग हार्ट के स्ट्रक्चर को पढ़ते हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक नोट दी हुई है जो कि पूरी नोट्स है, जिसमें आपको हार्ट का फिगर भी दिखाया गया है, हार्ट का पूरा कंडक्टिंग सिस्टम, कौन-कौन से, अ, जो, अ, अ, हार्ट में सिस्टम होते हैं, कौन-कौन से नोड होते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताया गया है। और ये पूरी नोट्स मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से जो भी मेरे पेड स्टूडेंट्स हैं जो मुझसे ऑनलाइन कोचिंग करते हैं उनको ये नोट्स मिल जाएगी। फिलहाल स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम लोग ओवरऑल समझने की कोशिश करेंगे कि हार्ट की मैकेनिज्म कैसे होती है। स्टूडेंट्स, उसके लिए सबसे पहले हम लोग एक हार्ट का डायग्राम लेते हैं। स्टूडेंट्स यहाँ देखिए एक डायग्राम बना हुआ है, this is the diagram of human heart, ठीक है ना। अब इस डायग्राम में आपको सबसे पहले मैं कुछ चीज़ें बताता हूँ। देखो ये वन टू थ्री एंड फोर, ये चार क्या हैं? These are the chambers, ये हमारे हार्ट के चैम्बर्स हैं। ओके स्टूडेंट्स, अब ह्यूमन हार्ट में टोटल कितने चैम्बर होते हैं? फोर चैम्बर होते हैं। बहुत ही आसान है, आप बिल्कुल ध्यान से देखते रहो। अब ये जो चैम्बर्स होते हैं, अब इन चैम्बर्स में से ये जो ये चैम्बर है और ये चैम्बर, यानी जो ऊपर के दोनों चैम्बर हैं, इन दोनों चैम्बर्स को क्या बोला जाता है? इन दोनों चैम्बर्स को बोला जाता है, इनको बोला जाता है आट्रियम। क्या बोलते हैं? आट्रियम। इसको भी क्या बोलते हैं? आट्रियम बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये दोनों चैम्बर क्या कहलाएंगे? आट्रियम कहलाएंगे। क्योंकि ये दोनों ऊपर के चैम्बर हैं तो इन दोनों को क्या बोला जाएगा? आट्रियम बोला जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, और ये जो चैम्बर है और ये जो चैम्बर है, यानी जो नीचे के दोनों चैम्बर हैं, इन दोनों चैम्बर को ऑरिकल बोला जाएगा या फिर बोला जाएगा वेंट्रिकल। क्या बोला जाएगा? वेंट्रिकल। इसको भी वेंट्रिकल और इसको भी वेंट्रिकल। यानी कि ओवरऑल हार्ट के अंदर जो चार चैम्बर होते हैं उनमें से ऊपर के दोनों चैम्बर को आट्रियम कहा जाता है और नीचे के दोनों चैम्बर को वेंट्रिकल कहा जाता है। क्या बोला जाता है? वेंट्रिकल। ओके स्टूडेंट्स, अब एक चीज़ आप सुनिए, इस हार्ट को आप इस तरह से सपोज करिए, ये हार्ट जो है इसके, इसको हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, एक सेक्शन ये वाला, एक सेक्शन ये वाला और दूसरा ये वाला, ठीक है ना। तो हार्ट को जब हम इस तरह से अगर दो पार्ट में डिवाइड कर दें तो ये वाला जो सेक्शन है, ये वाला जो सेक्शन है पूरा, दिस इज द कौन सा पार्ट है ये, ये हमारा जो है लेफ्ट पार्ट है। ये हार्ट का कौन सा पार्ट है? लेफ्ट पार्ट है। और ये वाला जो सेक्शन है, ये, ये पूरा, ये हार्ट का कौन सा पार्ट है? राइट पार्ट है, ठीक है ना। तो this is the right side, right side of the heart, while this is the left side of the heart, ठीक है ना। ये हार्ट का बाईं, बाईं, बाईं ओर है और ये दाहिनी ओर है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो बिल्कुल अच्छे से दिमाग में याद रखना है, ये लेफ्ट साइड है और ये राइट साइड है। ओके स्टूडेंट्स, अब मैं आपको बताता हूँ। तो ये जो है, ये क्योंकि मैंने अभी इसको आपको आट्रियम नाम बताया था, तो ये क्योंकि मैं ये बोल रहा हूँ कि ये लेफ्ट साइड है, तो इसलिए ये हो जाएगा लेफ्ट आट्रियम। ओके स्टूडेंट्स, ये हो जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है स्टूडेंट्स, ये हो जाएगा राइट आट्रियम, ओके, और ये हो जाएगा राइट वेंट्रिकल। ओके स्टूडेंट्स, क्योंकि ये दाहिनी ओर है, वो बाहिनी ओर है, वो बाईं ओर है, तो इसलिए वो लेफ्ट लेफ्ट जो है आपका जो है आर्ट्रियम हो जाएगा और ये हो जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है ना। तो ये लेफ्ट आर्ट्रियम हो जाएगा, ये लेफ्ट वेंट्रिकल हो जाएगा, ये राइट आर्ट्रियम हो जाएगा और ये राइट वेंट्रिकल हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स, बिल्कुल आपको समझ में आना चाहिए। अब स्टूडेंट्स ये हार्ट के चैम्बर हो गए। अब इसके अलावा जो ये सारी चीज़ें हैं ये सब ब्लड वेसल्स हैं जो हार्ट से कनेक्ट हैं, जो हार्ट के हार्ट को डिफरेंट डिफरेंट बॉडी के पार्ट से कनेक्ट करती हैं, ठीक है ना। अब मैं इन ब्लड वेसल्स का नाम मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले स्टूडेंट्स ये जो ब्लड वेसल है जो काफ़ी मोटी सी है, सबसे मोटी वाली है, इस ब्लड वेसल को बोला जाता है aorta. This is called aorta, ठीक है, इसको एओर्टा कहा जाता है, ठीक है। ये यहाँ तक है, नीचे तक, ठीक है। और स्टूडेंट्स ये जो ब्लड वेसल्स दोनों ये जो हैं इनको बोला जाता है vena cava. This is called vena cava. ये वेना केवा कहलाएंगी और ये भी क्या कहलाएंगी, वेना केवा कहलाएंगी, ठीक है ना। तो ये ऊपर साइड में है तो इसलिए इसको सुपीरियर वेना केवा कहेंगे और इसको बोलेंगे इंफीरियर वेना केवा, ठीक है ना। तो आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा कौन सी सुपीरियर ये है, ये क्या है, ये है सुपीरियर वेना केवा, ठीक है ना। और ये क्या है, ये है इंफीरियर वेना केवा, ठीक है ना। ये क्या था, अभी मैंने आपको नाम बताया था एओर्टा। क्या था ये, ये एओर्टा था, ठीक है स्टूडेंट्स ना। अब ये जो दोनों आपको दिख रही हैं, ठीक है ना, ये दो इसी तरह से इधर भी आ, क्योंकि ये आपका कौन सा साइड है, लेफ्ट साइड है, तो जो राइट साइड होता है उधर भी वो इसी में कि सेम यहाँ पर भी होती हैं। वो इस डायग्राम में नहीं दिखाया जा रहा है पर वो यहाँ पर भी होती हैं सेम उसी तरह की, ठीक है ना। तो ये जो दोनों हैं, ये जो दोनों हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, ये, ये दरअसल क्या कर रही हैं, ये ब्लड को, ये ब्लड को ले आने वाली होती हैं, ठीक है ना। तो इनका, इनका जो नाम होता है वो होता है पल्मोनरी, पल्मोनरी वेन्स। इनको क्या बोला जाता है, पल्मोनरी वेन्स बोला जाता है, ठीक है, पल्मोनरी वेन्स। ये दोनों, ये और ये, ये दोनों पल्मोनरी वेन्स कहलाती हैं। इसी तरह से इस साइड में भी ये दोनों क्या कहलाती हैं, पल्मोनरी वेन्स कहलाती हैं। तो ये जो दोनों हैं, ये दोनों, ये दोनों आपकी क्योंकि इस साइड में पड़ रही हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स कहते हैं। और ये जो दोनों हैं इस साइड वाली, इनको राइट पल्मोनरी वेन्स कहा जाता है। किनको, इन दोनों को लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स कहा जाता है। और इधर भी सेम इसी तरह से होती हैं और इन दोनों को बोला जाता है राइट पल्मोनरी वेन, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये क्या थी, ये एओर्टा थी, ये इंफीरियर वेना केवा थी, ये सुपीरियर वेना केवा थी, ये लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स हैं, ये राइट पल्मोनरी वेन्स हैं। और अब ये बची, तो ये जो है स्टूडेंट्स इनको बोला जाता है पल्मोनरी आर्टरी। क्या बोलते हैं? Pulmonary artery. अब इसमें भी आप देखिए कि पल्मोनरी आर्टरी यहाँ आने के बाद इस तरह से दो पार्ट में डिवाइड हो गई। तो जो इधर चली गई यानी ये, ये आपकी लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी कहलाएगी और ये जो है ये आपकी राइट पल्मोनरी आर्टरी कहलाएगी। ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो बिल्कुल आपको नाम बहुत अच्छे से याद रखना, अगर आप नाम भूल जाएंगे तो आप इस क्वेश्चन को एग्जाम में नहीं कर पाएंगे बढ़िया से। आप इस वीडियो को दो तीन बार देखिएगा तो आपको ये नाम अच्छे से याद हो जाएंगे, बिल्कुल इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। ठीक है ना स्टूडेंट्स। अब मैं आगे बढ़ता हूँ। तो ये मैंने आपको हार्ट के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स के बारे में बता दिया। स्टूडेंट्स एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ कि ये जो है, जो आर्ट्रियम था, जो लेफ्ट आर्ट्रियम था, लेफ्ट आर्ट्रियम और ये है लेफ्ट वेंट्रिकल, तो इनके बीच में ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है, इस जगह को हम बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं बाइकस्पिड वॉल्व। क्या बोलते हैं? Bicuspid. This, this area is called bicuspid valve. इसी तरह से जो हमारा राइट आर्ट्रियम होता है और राइट वेंट्रिकल होता है, ठीक है ना, तो राइट आर्ट्रियम और राइट वेंट्रिकल ये जो दोनों होते हैं, इनके बीच में ये जो वॉल्व होता है इसको बोला जाता है क्या, इसको बोला जाता है tricuspid valve, tricuspid valve. Okay students, तो बिल्कुल अच्छे से वॉल्व समझ में आ गया होगा। This area, this is called bicuspid valve and this is called tricuspid valve. ये दरअसल इसलिए होते हैं, ये वॉल्व एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर होता है जो क्या करता है कि अगर ब्लड यहाँ से यानी आर्ट्रियम से ब्लड अगर वेंट्रिकल में चला आया तो वो ब्लड वापस से लौट कर आर्ट्रियम में नहीं जा पाता। यानी वॉल्व क्या करेंगे, वॉल्व जो है ब्लड के बैक फ्लो को प्रिवेंट करते हैं। यानी अगर ब्लड वेंट्रिकल से ऑरिकल में जाना चाहे, वेंट्रिकल से आर्ट्रियम जाना चाहे तो वो नहीं जा पाएगा, क्योंकि वहाँ पर क्या है, आर्ट्रियम, वहाँ पे वॉल्व है। ठीक है ना। तो वॉल्व जो कहीं पर पाया जाएगा तो वो एक यूनिडायरेक्शनल, अ, एंट्री को ही केवल अलाउ करता है। यानी कि अगर ब्लड जो है, एक बार ब्लड अगर जो है आर्ट्रियम से वेंट्रिकल में चला गया तो वो वापस से फिर वेंट्रिकल से घूम के आर्ट्रियम में नहीं जा पाएगा, क्योंकि वहाँ पर क्या पाए जाएंगे, तो वहाँ पे क्या पाए जाएंगे, वॉल्व पाए जाएंगे। ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो इसी तरह से आगे हम बढ़ते हैं। तो अब देखो स्टूडेंट्स कैसे ब्लड का फ्लो होता है। तो सबसे पहले ये जो हार्ट का ये वाला पार्ट है, जो कि हम क्या बोल रहे हैं, लेफ्ट पार्ट है, ठीक है ना। तो लेफ्ट पार्ट में हमेशा याद रखना प्योर ब्लड होता है। कैसा ब्लड होता है? Pure blood. Pure blood means oxygenated blood, ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन गैस ज़्यादा अमाउंट में पाई जाती है और सी ओ टू गैस कम अमाउंट में पाई जाती है। उस गैस को, उस ब्लड को हम क्या बोलते हैं, ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहते हैं या फिर प्योर ब्लड कहते हैं। तो प्योर ब्लड किधर होता है? हार्ट के लेफ्ट पार्ट में होता है। जबकि ये जो पार्ट है राइट पार्ट, यहाँ पर इम्प्योर ब्लड होता है। इम्प्योर ब्लड का मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, इसका मतलब ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन कम अमाउंट में होती है और सी ओ टू ज़्यादा प्रोपोर्शन में होती है, ज़्यादा अमाउंट में होती है। तो बिल्कुल आपको अच्छे से याद हो गया होगा कि हार्ट में, हार्ट का जो लेफ्ट पार्ट है यहाँ पर प्योर ब्लड होता है और हार्ट का जो राइट पार्ट है यहाँ पर इम्प्योर ब्लड होता है। इसका मतलब कि लेफ्ट आर्ट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल में क्या होता है, प्योर ब्लड होता है, और राइट आर्ट्रियम और राइट वेंट्रिकल में क्या होता है, इम्प्योर ब्लड होता है। ठीक है ना स्टूडेंट्स। अब मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ कि कैसे ब्लड का सर्कुलेशन होता है। तो स्टूडेंट्स यहाँ नोट्स में आपको पूरा प्रोसेस बताया गया है। इस नोट्स को तो मैं आपको को टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर ही दूंगा, वहाँ से आप इस नोट्स को लेकर अपनी कॉपी में पूरा लिख लेंगे। मैं इस नोट्स में यहाँ जो पूरा एक फ्लो चार्ट बना हुआ है, इस फ्लो चार्ट के, इस फ्लो चार्ट को मैं आपको समझाऊंगा इस डायग्राम से। ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो सबसे पहले क्या होता है स्टूडेंट्स कि जो हमारा हार्ट है उसमें ब्लड की एंट्री होती है। कहाँ से ब्लड की एंट्री होती है? सबसे पहले ब्लड की एंट्री जो होती है वो दरअसल कहाँ से होगी? वो लंग्स से होगी। लंग्स से ब्लड की एंट्री होगी। हमारे जो फेफड़े होते हैं वहाँ पे ब्लड होता है, प्योर ब्लड होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ऐसा ब्लड जिसमें ऑक्सीजन ज़्यादा अमाउंट में पाई जाती है, यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है उसकी एंट्री होती है। तो हमारे लंग्स कितने होते हैं? वन पेयर होते हैं, left and right, left lungs और राइट लंग्स। ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो ये जो दोनों जहां मैंने एरो बनाया है, ये दरअसल क्योंकि ये लेफ्ट पार्ट है, इसका मतलब कि यहाँ पर क्या होगा, लेफ्ट लंग्स होंगे, और यहाँ पर क्या होंगे, राइट लंग्स होंगे। तो राइट लंग्स से भी और लेफ्ट लंग्स से भी जो प्योर ब्लड है वो एंट्री करेगा। कहाँ वो एंट्री करेगा? वो आएगा इस जगह पर, यानी कि कहाँ पर आया, मैंने आपको क्या बताया था कि इस जगह को आप क्या बोलते हो, लेफ्ट आर्ट्रियम कहते हो। क्या बोलते हो? Left atrium. तो लेफ्ट आर्ट्रियम में सबसे पहले ब्लड की एंट्री होती है। ठीक है ना। सबसे पहले प्योर ब्लड हार्ट के अंदर जब इंटर करता है तो वो कहाँ पर इंटर करता है, लेफ्ट आर्ट्रियम में इंटर करता है। और जिन वेसल्स से एंट्री करता है उन वेसल्स का नाम मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था, इनको बोला जाता है पल्मोनरी वेन्स। तो left pulmonary veins and right pulmonary veins, ये दोनों पल्मोनरी वेन्स लेफ्ट और राइट साइड के लंग्स से प्योर ब्लड को लेकर आती हैं कहाँ पर, लेफ्ट आर्ट्रियम में लेके आती हैं। ओके स्टूडेंट्स ना, बहुत अच्छे से समझिए आप ध्यान से। तो लेफ्ट आर्ट्रियम में जब ब्लड आ जाता है तो वहाँ से फिर वो प्योर ब्लड बाइकस्पिड वॉल्व से होता हुआ पहुँचता है कहाँ पर, वो पहुँचता है लेफ्ट वेंट्रिकल में। कहाँ पर? लेफ्ट वेंट्रिकल में। लेफ्ट वेंट्रिकल में पहुँचने के बाद प्योर ब्लड अब कहाँ जाएगा? तो अब लेफ्ट वेंट्रिकल में पहुँचने के बाद ये जो प्योर ब्लड है वो अब यहाँ से घूमेगा और वो चला जाएगा इसमें। ये कहाँ जा रहा है, कहाँ चला गया ये? मैंने आपको क्या नाम बताया था इस ब्लड वेसल का? मैंने इस ब्लड वेसल का नाम आपको बताया था एओर्टा, ठीक है ना। तो एओर्टा में चला जाता है। बहुत आसान है स्टूडेंट्स। सबसे पहले ब्लड जो है प्योर ब्लड लेफ्ट और राइट हार्ट से आएगा पल्मोनरी वेन से। कहाँ पर आएगा? वो आएगा लेफ्ट आर्ट्रियम में, और लेफ्ट आर्ट्रियम से वो प्योर ब्लड कहाँ जाएगा? लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा, और लेफ्ट वेंट्रिकल से अब वो प्योर ब्लड आगे बढ़ेगा कहाँ पर, और वो कहाँ चला जाएगा? एओर्टा में चला जाएगा। अब एओर्टा से वो प्योर ब्लड बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में सप्लाई कर दिया जाएगा थ्रू द वेरियस ब्रांचेस। बहुत सारी एओर्टा में आगे चलकर शाखाएं बनेंगी, ब्रांचेस बनेंगी, और उन ब्रांचेस के थ्रू वो जो प्योर ब्लड है वो बॉडी के हर एक ऑर्गन तक पहुंचा दिया जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो this is the circulation of the pure blood to the various organs of the body by the our heart, ठीक है ना। तो इस तरह से ये हमारे हार्ट से प्योर ब्लड का सर्कुलेशन होता है। बहुत ही आसान है। आपको अगर ये वीडियो एक बार में ना समझ में आए तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, क्योंकि ये वीडियो थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, तो इसको आप दोबारा से एक बार वीडियो को ज़रूर ध्यान से सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब ये जो हो गया ये प्योर ब्लड का, अ, हार्ट के थ्रू सर्कुलेशन हो गया। अब स्टूडेंट्स हम लोग इम्प्योर ब्लड पे आते हैं। स्टूडेंट्स अब ध्यान से सुनिए, बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से इम्प्योर ब्लड कलेक्ट होगा और कलेक्ट होकर ब्लड वो इम्प्योर ब्लड यानी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड एंट्री करेगा कौन से पार्ट में? राइट पार्ट में, ठीक है ना, हार्ट के राइट पार्ट में, यानी राइट आर्ट्रियम और राइट वेंट्रिकल में कौन सा ब्लड होता है? इम्प्योर ब्लड होता है। कैसे इम्प्योर ब्लड एंट्री करेगा, कौन सी वेसल से? तो मैंने आपको इनका नाम बताया था, मैंने बोला था इन दोनों को वेना केवा कहते हैं। क्या बोलते हैं? वेना केवा, ठीक है ना। तो ये हो गई सुपीरियर वेना केवा, अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, और इसको बोलते हैं इंफीरियर वेना केवा। तो ये सुपीरियर वेना केवा है और वो इंफीरियर वेना केवा है। ऊपर वाली सुपीरियर वेना केवा और ये क्या है? इंफीरियर वेना केवा। तो ऊपर सुपीरियर वेना केवा भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके आएगी और इंफीरियर वेना केवा से भी बॉडी के लोअर पार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा। कहाँ आएगा, कहाँ पे ओपन होगा आकर? ये दोनों जो, अ, वेना केवा हैं वो आकर किस वाले चैम्बर में खुल रही हैं? वो खुल रही हैं इस चैम्बर में, और हार्ट के इस चैम्बर को क्या बोलते हैं? राइट आर्ट्रियम कहते हैं। तो राइट आर्ट्रियम में सुपीरियर और इंफीरियर वेना केवा से के थ्रू बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से कलेक्ट डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचेगा। कहाँ पर? राइट आर्ट्रियम में। अब जब राइट आर्ट्रियम में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचेगा तो वहाँ से वो फिर कहाँ जाएगा? राइट वेंट्रिकल में जाएगा। और यहाँ बीच में जो नोड पड़ेगा, बीच में जो वाल्व पड़ेगा, उसको बोलेंगे ट्राइकस्पिड वाल्व।
उसको क्या बोलेंगे? ट्राइकस्पिड वाल्व। और ट्राइकस्पिड वाल्व अगर बीच में पड़ रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि एक बार अगर डीऑक्सीजन ब्लड यहाँ पे आ गया तो अब वो वापस से फिर जो है ऊपर यानी कि राइट आर्ट्रियम में नहीं जा पाएगा, ठीक है ना। तो वो फिर कहाँ जाएगा? अब वो ब्लड कहाँ जाएगा? अब वो यहाँ से घूमेगा और घूमने के बाद ये पहुँचेगा इसमें। अब ये ब्लड वेसल्स, मैंने इसका क्या नाम बताया था? मैंने इसका नाम बताया था, मैंने इसका नाम बताया था पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है ना। उसमें भी ये लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी हो गई और ये हो गई राइट पल्मोनरी आर्टरी, क्योंकि वो लेफ्ट साइड के लंग्स में जा रही है और ये राइट साइड के लंग्स में जा रही है, ठीक है ना। तो इस तरह से impure blood left pulmonary artery और राइट पल्मोनरी आर्टरी से कहाँ चला जाएगा? लंग्स में चला जाएगा। और लंग्स में वापस से उस ब्लड, उस ब्लड का क्या होगा? प्यूरिफिकेशन होगा। हार्ट, हार्ट में ही तो प्यूरिफिकेशन होता है, हमेशा याद रखेंगे ब्लड का प्योरिफिकेशन हार्ट में होता है। बर्ड जो ब्लड का प्योरिफिकेशन है वो हार्ट में नहीं होता बल्कि वो लंग्स में होता है, दैट इज़ द करेक्ट, ठीक है ना। तो हार्ट, हार्ट जो है वो केवल ब्लड को सप्लाई करता है, लेकिन ब्लड का प्योरिफिकेशन लंग्स में होता है। तो जब हम जो है लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी और राइट पल्मोनरी आर्टरी से ब्लड जब लंग्स में पहुंचेगा तो लंग्स में वहाँ पर वो प्योरीफाई होगा और उसके बाद फिर से वो जब ऑक्सीजनेटेड हो जाएगा तो वापस से आएगा बिल्कुल उसी तरीके से सेम जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि ये जो पल्मोनरी वेन्स होती हैं, इन पल्मोनरी वेन्स से वापस से जो है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, वही ब्लड ऑक्सीजनेटेड होकर वापस से फिर से इस चैम्बर में आएगा जिसको आप बोलते हो राइट, राइट आर्ट्रियम और फिर राइट वेंट्रिकल और फिर एओर्टा के थ्रू वो बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचा दिया जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स ना, तो अब आपको समझ में आ गई होगी सारी चीज़ें। मुझे उम्मीद है आप इस वीडियो को फिर से एक बार देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा ये प्रोसेस क्या है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर दरअसल हो क्या रहा है, अब मैं आपको इसको पूरा लिख के बता देता हूँ। लंग्स हैं, लंग्स से जो प्योर ब्लड है वो सबसे पहले आएगा कहाँ पर, वो आएगा इस वाले पार्ट में, यानी कि वो आएगा कहाँ पर, लेफ्ट आर्ट्रियम में आएगा। लेफ्ट आर्ट्रियम से प्योर ब्लड जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल में और लेफ्ट वेंट्रिकल से प्योर ब्लड बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचा दिया जाएगा। अच्छा, लंग्स से लेफ्ट आर्ट्रियम में कौन लेके आएगा, तो वो लेके आएंगी पल्मोनरी वेन्स। ठीक है, लेफ्ट आर्ट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में कौन सा वॉल्व पड़ेगा, बाइकस्पिड वॉल्व पड़ेगा। ओके, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स में कैसे पहुंचा दिया जाएगा, एओर्टा के थ्रू पहुंचा दिया जाएगा। बहुत आसान है। ओके स्टूडेंट्स, ये आपको समझ में आ गया। अब बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स से कलेक्ट जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होगा वो आएगा कहाँ पर, वो आएगा इस जगह पर, यानी कि वो कहाँ आएगा, वो आएगा राइट आर्ट्रियम में।
कि राइट आर्ट्रियम में। राइट आर्ट्रियम से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ पहुँचेगा? राइट वेंट्रिकल में पहुँचेगा। और राइट वेंट्रिकल से वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वापस से पहुँचा दिया जाएगा कहाँ पर? लंग्स में, जहाँ पर वो वापस से क्या होगा? प्यूरिफाई होगा। प्यूरिफिकेशन के लिए वो पहुँचा दिया जाएगा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ पर? लंग्स में। तो स्टूडेंट, जब बॉडी के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट से collect deoxygenated blood right atrium में आता है तो कौन लेके आता है? वो लेके कौन आएगा? वो आएगा सुपीरियर और इंफीरियर वेना केवा। ओके, फिर राइट आर्ट्रियम से राइट वेंट्रिकल के बीच में जब ब्लड जाएगा तो वहाँ बीच में कौन सा वॉल पड़ेगा? ट्राइकस्पिड वॉल पड़ेगा। फिर राइट वेंट्रिकल से लंग्स में कैसे ब्लड पहुँच जाएगा, उसके लिए कौन सी वेसल्स रहेंगी? तो उनको बोला जाएगा पल्मोनरी आर्टरी, ठीक है ना, left pulmonary artery and right pulmonary artery, ठीक है ना। तो पल्मोनरी वेंस भी दो होती हैं, left and right pulmonary veins. उसी तरह से पल्मोनरी आर्टरी भी दो होती हैं, left and right pulmonary artery, क्योंकि लंग्स कितने होते हैं? दो होते हैं, तो दोनों से ब्लड को लाना और ले जाना होता है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो ये जो पूरा पाथवे है, this pathway is called double circulation. इस पूरे ब्लड के पाथवे को, ब्लड के सर्कुलेशन को हम क्या बोलेंगे? डबल सर्कुलेशन बोलेंगे, ठीक है ना। अब डबल सर्कुलेशन क्या होता है, कभी-कभी एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो डबल सर्कुलेशन का मतलब कि दरअसल क्या हो रहा है कि एक ही ब्लड, एक ही ब्लड दो बार हार्ट से गुजरता है। एक ही ब्लड दो बार, टू टाइम्स हमारे हार्ट से होकर गुजरता है। सबसे पहली बार वो, सबसे पहली बार वो क्या करता है, वो हार्ट लेफ्ट वाले पार्ट में से होकर गुजरता है। उस टाइम वो कैसा होता है, उस टाइम वो प्योर फॉर्म में होता है, यानी ऑक्सीजनेटेड होता है। फिर वो ब्लड पहुंच जाता है बॉडी में, और फिर बॉडी से फिर वही ब्लड डीऑक्सीजनेटेड होकर, इम्प्योर होकर कौन से पार्ट में आता है, राइट पार्ट में आता है हार्ट के। और फिर वहाँ से फिर वो ब्लड जो है हार्ट के राइट पार्ट से फिर वो ब्लड लंग्स में पहुँचा दिया था। ओवरऑल मेरे कहने का मतलब ये हुआ कि एक ही जो, अ, ब्लड है वो, वो हमारे हार्ट में दो बार जो है चक्कर लगाता है। पहली बार वो हार्ट के लेफ्ट पार्ट में रहता है ऑक्सीजनेट फॉर्म में, और दूसरी बार वो फिर आता है वही ब्लड कहाँ पर, राइट पार्ट में आता है हमारे हार्ट के, किस फॉर्म में, डीऑक्सीजनेटेड फॉर्म में, इम्प्योर फॉर्म में। तो जब एक ही ब्लड दो बार दो फॉर्म में, एक बार डीऑक्सी, एक बार ऑक्सीजनेटेड, दूसरी बार डीऑक्सीजनेटेड फॉर्म में हार्ट से होकर गुजरता है, तो इसी तरह के हार्ट में इस ब्लड के सर्कुलेशन को हम क्या बोलेंगे, हम इस तरह के ब्लड के सर्कुलेशन को बोलेंगे डबल सर्कुलेशन। ओके स्टूडेंट्स, तो आपको समझ में आ गया होगा कि डबल सर्कुलेशन क्या होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो में केवल इतना ही। आगे की वीडियो में अब हम लोग आगे क्या पढ़ेंगे, अब हम लोग आगे पढ़ेंगे कि, अ, जो हार्ट में ब्लड का, अ, सर्कुलेशन है वो तो हमने पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे कि हार्ट कैसे बीट करता है, हार्ट कैसे कॉन्ट्रैक्ट होता है, फिर कैसे रिलैक्स होता है, ठीक है ना। और उसके लिए जो है हम लोग एक अलग से वीडियो में उसके बारे में डिस्कशन करेंगे कि एस ए नोड क्या होता है, ए वी नोड क्या होता है, बंडल ऑफ हीज क्या होते हैं, ठीक है ना। इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कशन करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये जो नोट्स है ये मैं आपको टेलीग्राम पे में प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप इस नोट्स को डाउनलोड करके अच्छी तरह से लिख लेंगे। और नेक्स्ट वाली वीडियो में हम लोग conducting system of the heart पढ़ेंगे। ओके स्टूडेंट्स, और इस वाली वीडियो में हमने क्या पढ़ा, मैकेनिज्म ऑफ ह्यूमन हार्ट, ठीक है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे।